Welcome to RS क्लास दोस्तों, मैं कौशल सिंह एडवोकेट आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे, अगर किसी की पत्नी घर छोड़कर चली जाए तो पति कितने दिन बाद कर सकता है दूसरी शादी। जी हाँ दोस्तों, ये प्रश्न आ जाता है कि मान लीजिए ए और बी दोनों पति पत्नी हैं। अब ये बी नाम की पत्नी जो है घर छोड़कर चली जाती है या फिर कहीं लापता हो जाती है, तो ए नाम का व्यक्ति दूसरी शादी कब कर सकता है ताकि इसके खिलाफ कोई मुकदमा दायर ना हो साथियों। तो इसी बारे में हम जानकारी करेंगे। और जो भी भाई बहन हमारे चैनल पे नए आए हैं वो हमारे चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें और वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक करके जरूर जान साथियों। आइए देखते हैं और जानकारी करते हैं पूरी। लेट्स गो। चलिए देखिए, घर छोड़कर चली जाए पत्नी तो पति को कितने साल तक दूसरी शादी करने के लिए इंतजार करना होगा। जी हाँ दोस्तों, अगर मान लीजिए ए नाम का पति है और बी नाम की पत्नी है, ये अगर घर छोड़कर चली जाती है तो इस व्यक्ति को कितने साल तक इंतजार करना पड़ेगा दूसरी शादी करने के लिए। ये दूसरी शादी कब कर सकता है, कितने महीने या कितने साल हो जाएं जब ये दूसरी शादी दूसरी शादी कर सकता है ताकि इस पर कोई केस ना लगे। साथियों चलिए जानते हैं आगे क्या कहा गया है। देखिए, सेकंड मैरिज इन इंडिया यानी भारत में दूसरी शादी करने का क्या प्रावधान है। भारत में पति पत्नी के रिश्ते को सबसे पवित्र रिश्ता माना जाता है। एक बार जब दोनों एक दूसरे का हाथ थामते हैं तो सात जन्मों तक का साथ रहने का वादा करते हैं। लेकिन जो अब ये समय चल रहा है इसमें तो शायद लगता है कि एक जन्म भी पूरा नहीं हो पाएगा और एक वादे भी पूरे नहीं हो पा रहे हैं। देखिए, महाराष्ट्र के नागपुर से जुड़ा एक मामला है, महाराष्ट्र से जुड़ा एक मामला है। वहाँ क्या हुआ था कि भारतीय सेना के एक जवान के निधन के बाद उसके पेंशन को लेकर विवाद शुरू हो गया, जो कि पैसों को लेकर तो विवाद हर कहीं शुरू हो जाता है, लेकिन यहाँ पे क्या था कि एक भारतीय जवान था, सेना में तैनात था। अब क्या था कि उसकी जो पेंशन थी उसको लेकर विवाद शुरू हो गया। जवान के शहीद होने के बाद विवाद क्या था कि जवान के शहीद होने के बाद उसकी दूसरी पत्नी, उसने दूसरी पत्नी कर रखी थी। अब क्यों की थी, कैसे की थी, इसका प्रावधान भी आएगा, क्या कारण था। पेंशन के लिए आवेदन किया, यानी दूसरी पत्नी ने पेंशन के लिए आवेदन किया तो पता चला कि पेंशन पहली पत्नी के, तो पता चला कि पेंशन पहली पत्नी के खाते में जा रही है, यानी जो उसकी लीगल वाइफ है, जबकि उसकी पत्नी ने पहली पत्नी के लापता होने के बाद ही दूसरी शादी की थी।
और जबकि उसने जो शादी की थी दूसरी, जो पेंशन के लिए उसने अप्लाई किया था, मामला क्या था कि ए नाम का पति था और ये बी नाम की इसकी पत्नी थी, ये दोनों पति पत्नी थे, ठीक है। अब ये कहीं लापता हो जाती है, तो ये लापता हो जाती है तो इसने क्या किया, सी नाम की लड़की से शादी कर ली। अब इसने सी नाम की लड़की से शादी कर ली, अब ये हो गए शहीद ए नाम के व्यक्ति। अब इन सी नाम की लड़की ने पेंशन का दावा किया जो कि इसके पति थे, और यहाँ पे इनको पता चला कि पेंशन जा रही है यहाँ बी को। पेंशन किसको जा रही है, बी को जा रही है। आगे देखते हैं आगे क्या कहा गया, क्या कहता है कानून। देखिए कानून इसके बारे में क्या कहता है अगर ऐसी सिचुएशन आ गई थी तो। भारतीय कानून एक व्यक्ति को दो शादी की अनुमति नहीं देता। भारतीय जो हमारा कानून है एक व्यक्ति को दो शादी की अनुमति नहीं देता हिंदू मैरिज लॉ में। किसमें? हिंदू मैरिज एक्ट में एक व्यक्ति को दो शादी की अनुमति नहीं देता है। अगर कोई व्यक्ति बिना तलाक के दूसरी शादी कर लेता है तो उसे भारतीय दंड संहिता आईपीसी की dhara498 के तहत दोषी माना जाएगा। साथियों चलिए आगे देखते हैं, आगे और कहा अपराध माना जाता है। शादीशुदा व्यक्ति को पति या पत्नी के जिंदा रहते बिना तलाक के दूसरी शादी करने की अनुमति नहीं है। यानी इसमें कहा गया है कि अगर ए नाम का व्यक्ति है और इसकी ये बी नाम की पत्नी है, अगर ये जिंदा है और इसका कोई डाइवोर्स नहीं हुआ है, तलाक की डिग्री कोई पारित नहीं हुई है, तो ए नाम का व्यक्ति जो है दूसरी शादी नहीं कर सकता है जिंदा रहते और ना ही तलाक की डिग्री पारित होने तक होने से पहले। अगर वह सिर्फ उसे छोड़ देता है और कानूनी प्रक्रिया के तहत उसे तलाक नहीं देता है तो लीगल तौर पर वह तो लीगल तौर पर उसकी पत्नी होती है। यानी ऐसा नहीं है कि ए नाम का जो पति है और बी नाम की इसकी पत्नी है, अब इसका मन किया जब तक इसने ये रखी और फिर इसने छोड़ दी कि जा मैं तुझे नहीं रख रहा, और ये सी नाम की व्यक्ति लड़की से शादी कर लेता है, तो ये वैलिड नहीं होगी, ये बिल्कुल वॉइड मानी जाएगी। साथियों आगे देखते हैं, आ, उसकी पत्नी होती है और सरकार की तरफ से मिलने वाली सुविधाओं में पत्नी के तौर पर उसका हक होता है। यानी किसका हक होता है? जो पहली पत्नी थी, जो बी नाम की पत्नी थी, उसी का हक होगा, जो छोड़ी है उसने अपने मन से, ना कि डाइवोर्स के थ्रू, और ना ही वो अभी इस, ऐसा नहीं है कि वो मर गई हो, डाइवोर्स भी नहीं दिया है, जिंदा है और वो छोड़ दी है, अपना मन किया बस छोड़ दी। बस कंडीशन में ऐसा नहीं होता, एक कंडीशन में ऐसा नहीं होता। कौन सी कंडीशन है? अगर उन दोनों में से कोई एक लापता हो जाता है, यानी कोई एक लापता हो जाता है, जैसा कि उस जवान ने किया था, लेकिन इसकी भी एक रूल एंड कंडीशन होती है, समय सीमा होती है, और सात साल तक नहीं मिलती है। क्या है कि सात साल तक नहीं मिलती है। लापता होने के बाद अगर सात साल तक नहीं मिलती है तो वो दूसरी शादी कर लेता है आफ्टर सेवन ईयर्स, ठीक है।
तो दूसरी उसके बाद शादी कर सकता है। इस जवान के मामले में उसकी पहली पत्नी लापता हो गई थी। क्या था कि उसकी पहली पत्नी जो है वो लापता हो गई थी, जिसके बाद उसने दूसरी शादी कर ली थी, जिसके बाद उसने दूसरी शादी कर ली थी। लेकिन उसने कितने दिनों बाद दूसरी शादी की, लेकिन उसने कितने दिनों बाद दूसरी शादी की, इसकी जानकारी अभी सामने नहीं है। उसने अपने दस्तावेजों में दूसरी पत्नी का नाम भी अपडेट नहीं कराया था। उसकी गलती क्या थी कि मान लीजिए अगर सेवन इयर्स हो गए हैं, उसे लापता हो गई है, वो छोड़ छोड़ के चली गई, जैसा भी कुछ भी है, और उसने जो अपडेट जो नई शादी की थी सी नाम की लड़की से, वो उसने जहां नौकरी कर रहा था उसमें अपडेट नहीं कराई और ना ही ये अपडेट कराया कि मैंने कितने दिनों बाद वो शादी की है साथियों, ये अपडेट नहीं कराया था उसने। आगे देखते हैं आगे और क्या कहा गया। आगे कहा गया है दूसरी पत्नी के पास क्या अधिकार है। अब दूसरी पत्नी के पास क्या अधिकार है भाई? पहली पत्नी का अधिकार तो ये था कि उसके खाते में सैलरी जा रही थी। अब दूसरी पत्नी के पास क्या अधिकार है? हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के कानून के मुताबिक पहली पत्नी के जीवित रहते दूसरा विवाह वैध नहीं माना जाएगा। यानी क्या है कि पहली पत्नी के जीवित रहते दूसरा विवाह वैध नहीं माना जाएगा, भारतीय कानून जो कहता है हिंदू मैरिज एक्ट 1955। अथवा दूसरी पत्नी के पास पति के पेंशन को क्लेम करने का अधिकार नहीं होगा। जो दूसरी पत्नी होगी उसके पास क्लेम करने का कोई अधिकार नहीं होगा, क्योंकि वो वैध वैध है ही नहीं है, वो वॉइड है, बिल्कुल जीरो है। अगर दूसरी शादी से कोई बच्चा हुआ है, भाई दूसरी शादी से कोई बच्चा हो गया है और उसका दस्तावेज पिता के नाम पर उस जवान का नाम है, तो इस कंडीशन में क्या होगा, चलिए जानते हैं। देखिए, तो कहा गया है कि उनकी स्वयं अर्जित संपत्ति में अधिकार मांग सकता है, लेकिन उनके पेंशन में दूसरी पत्नी का कोई अधिकार नहीं होगा। अब मान लीजिए ये ए नाम का व्यक्ति था, देखिए गौर करके समझिएगा और ध्यान से देखिएगा। ए नाम का व्यक्ति था, बी नाम की इसकी पत्नी थी, ये हो गई थी लापता। अब इसने सी नाम की लड़की से शादी कर ली। अब इससे जो हुए वो बच्चे हुए, ठीक है, बच्चे हुए। अब जो पेंशन पे तो इसका हक नहीं है और जो संपत्ति भी है उस उस पर भी इसका हक नहीं होगा, लेकिन जो बच्चे पैदा हुए हैं उसको उसको पूरा अधिकार होगा, क्योंकि ये पिता का नाम जो है इसने दे दिया है इन बच्चों को, पिता का नाम दे दिया है तो उस पिता की संपत्ति पे इन बच्चों का अधिकार होगा साथियों, जो स्वयं की अर्जित की हुई संपत्ति होगी, ना कि दादा लाई संपत्ति। जैसे कि दादा की संपत्ति है, यानी इसके पिताजी ने जो संपत्ति की है, खरीदी है, वो इसके नाम आ जाती है, तो वो ना तो इसका नाम होगा ना इसका नाम होगा, वो किसी का नाम नहीं होगा। जो वो ये खरीदता है वो इनको डाइवर्ट जरूर कर दी जाएगी, लेकिन इसको नहीं की जाएगी। किसको? सी को नहीं की जाएगी साथियों। तो ये थी आज की क्लास। आज आपको क्लास कैसी लगी ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को like and share and subscribe ज़रूर कीजिएगा। और जो भी कोई क्वेरीज करनी हो, हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर दे रखा है, वहाँ से आप क्वेरीज कर सकते हो साथियों। तो आगे इसी तरह की कानूनी कार्रवाई और सलाह लेने के लिए और क्लास देखने के लिए हमारे चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आगे एक नई जानकारी लेके आपके सामने फिर हाजिर होता हूँ। तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।